दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Android phone को iPhone में कन्वर्ट कर सकते हो, iPhone में आप कैसे बदल सकते हो। क्योंकि दोस्तों एक ही Android phone को हम यूज करते करते बोर हो जाते हैं, हमें कुछ नया चाहिए होता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ट्रिक बताने वाला हूं जिसको आप यूज करके आप अपने Android phone को बहुत ही आसानी से iPhone में कन्वर्ट कर सकते हो, Android phone में iOS को इंस्टॉल कर सकते हो, बिल्कुल iPhone की तरह अपने Android phone को चला सकते हो। जो भी देखेगा एक बार जरूर चौंक जाएगा कि यार भाई कैसे आपने Android phone को iPhone में बदला है। तो इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जरूरी है, वीडियो को पूरा जरूर देखना। और गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने Android phone को iPhone में कन्वर्ट कर सकते हो, यानी Android phone को iPhone आप कैसे बना सकते हो। दोस्तों आप यहां पर ये दोनों फ़ोन देख सकते हो, ठीक है। ये हमारा iPhone है, ये Android phone है। Android phone को मैंने iPhone में कन्वर्ट कर रखा है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लग रहा है, अट्रैक्टिव लग रहा है। आप यहाँ पर ये ओरिजिनल iPhone देख सकते हो। दोस्तों जो ओरिजिनल iPhone है सेम इसी तरह हमारा Android भी लग रहा है, ठीक है। तो इस तरह आप बहुत ही आसानी से अपने Android phone को iPhone में कन्वर्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो भी फीचर्स मिलेंगे Android phone में भी आपको सेम मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह आप अपने Android phone को iPhone की तरह यूज कर सकते हो, यानी Android phone को iPhone में बदल सकते हो। कैसे बदलना है, ये जो फ़ोन है, ठीक है, इसको हम iPhone में कन्वर्ट करेंगे, iPhone में बदलेंगे, ठीक है। दोस्तों आपको सबसे पहले अपने Android phone में iPhone का वॉलपेपर डाउनलोड करना होगा, ठीक है। जैसे आप यहां पर देख सकते हो ये iPhone 15 का वॉलपेपर है, ठीक है। इस वाले फ़ोन में मैंने डाउनलोड करके अप्लाई कर रखा है, ठीक है। तो आपको सबसे पहला काम यही करना है कि iPhone का वॉलपेपर आपको डाउनलोड करना है। वॉलपेपर आपको कहाँ मिलेगा, आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र में, ठीक है। आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है iPhone वॉलपेपर, ठीक है। ठीक है, तो हम डाल देते हैं iPhone 15 वॉलपेपर, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो iPhone 15 का जो वॉलपेपर है वो आ चुका है, ठीक है। तो हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने iPhone 15 का वॉलपेपर डाउनलोड कर लिया, ठीक है। अब हम गैलरी में एक बार चेक कर लेते हैं कि जो हमारा वॉलपेपर है वो डाउनलोड हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो iPhone 15 का जो वॉलपेपर है वो डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। अब आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है iOS लॉन्चर, ठीक है। आपको यहाँ पर काफ़ी सारे एप्लीकेशन मिलेंगे। आपको यहाँ पर एक एप्लीकेशन मिलेगा हाई फोन लॉन्चर, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो 100 मिलियन से भी ज़्यादा बार इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया जा चुका है और 4.5 की काफ़ी अच्छी रेटिंग है। तो दोस्तों आपको यहाँ से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है और दोस्तों आप इस एप्लीकेशन से बहुत ही आसानी से अपने एंड्रॉयड फ़ोन को iPhone में कन्वर्ट कर सकते हो, बदल सकते हो। आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब आपको यहाँ पर एग्री करना है, गेट स्टार्टेड पर टैप करना है, एग्री करना है, परमिशन को अलाउ कर देना है, फिर से एग्री करना है, आपको एक और परमिशन अलाउ करना है। अब आपको फिर से एग्री करना है, ठीक है। एक बार और परमिशन को अलाउ कर देना है। अब आपको गेट स्टार्टेड पर फिर से टैप करना है। तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो हमारे फ़ोन का जो इंटरफेस है वो चेंज हो गया है, ठीक है। यानी हमारे फ़ोन में iOS अप्लाई हो गया, ठीक है। आपको सेट एज डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करना है। अगर आप एप्लीकेशन को डिफ़ॉल्ट पर सेट नहीं करोगे एप्लीकेशन काम नहीं करेगा, ठीक है। आपको इस एप्लीकेशन को डिफ़ॉल्ट पर सेट कर देना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा फ़ोन iPhone में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। आप यहाँ पर ये कंट्रोल सेंटर देख सकते हो जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लग रहा है, अट्रैक्टिव लग रहा है, ठीक है। आप देखो पूरी तरह से iPhone में बदल चुका है। अब आपको वॉलपेपर को चेंज करना है, ठीक है। जो वॉलपेपर हमने डाउनलोड कर रखा है उसको हम अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों हमने वॉलपेपर अप्लाई कर दिया है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो वॉलपेपर अप्लाई हो गया है, ठीक है। हमारा जो एंड्रॉयड फ़ोन है पूरी तरह से iPhone में कन्वर्ट हो गया है, बदल गया है। यहाँ पर जो भी फीचर्स मिल रहे हैं सभी iPhone के मिल रहे हैं, ठीक है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो एंड्रॉयड फ़ोन है ये भी iPhone में कन्वर्ट हो गया है और आप ये ओरिजिनल iPhone देख सकते हो, ठीक है। ओरिजिनल iPhone देख सकते हो, बिल्कुल सेम है। तो दोस्तों इस तरह आप बहुत ही आसानी से अपने एंड्रॉयड फ़ोन को iPhone में कन्वर्ट कर सकते हो, बदल सकते हो। दोस्तों आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन में स्वाइप अप जिस्टर्स को भी इनेबल करना होगा, क्योंकि iPhone में हमें back button, recent button, home button नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आपको सेम इसी तरह अपने एंड्रॉयड फ़ोन में स्वाइप अप जिस्टर्स को इनेबल करना होगा। इसको इनेबल करने के लिए आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना है, ठीक है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स, आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम नेविगेशन, आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो जिस्टर, ठीक है, तो हमने जिस्टर पर टिक कर रखा है, तो हमारे फ़ोन में स्वाइप अप जिस्टर इनेबल है, ठीक है। अगर आप रियलमी का फ़ोन यूज करते हो तो दोस्तों आपको कन्वीनियंस टूल्स को ओपन करना होगा, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो हमारा फ़ोन है ये रियलमी का एंड्रॉयड फ़ोन है। और दोस्तों आपको रियलमी के फ़ोन में सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कन्वीनियंस टूल्स, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको मिलेगा नेविगेशन, आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पर आपको स्वाइप अप जिस्टर का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, आपको इस पर टिक कर देना है। और दोस्तों आपके फ़ोन में स्वाइप अप जिस्टर्स इनेबल हो जाएंगे, ठीक है। आप स्वाइप अप करके अपने फ़ोन को iPhone की तरह यूज कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह आप अपने Android phone को पूरी तरह से iPhone में कन्वर्ट कर सकते हो, iPhone में बदल सकते हो, ठीक है। जो भी देखेगा एक बार ज़रूर चौंक जाएगा कि यार भाई कैसे आपने Android phone को iPhone में कन्वर्ट किया है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो ये दोनों Android phone iPhone की तरह लग रहे हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।